हेलो स्टूडेंट्स, आज हम class 3rd में आपको पाठ, पाठ 5 पढ़ाएंगे, जिसका शीर्षक है कागज की नाव। बच्चों, इस पाठ में कवि ने एक कविता के माध्यम से ये बताया है कि किस तरह से बरसात के मौसम में बच्चे कागज की नाव बना करके उसका आनंद लेते हैं और उसको पा-, जैसे तैराते हैं आप लोग ना, बरसात जब होती है ज़्यादा पानी चारों तरफ लग जाता है तो कागज की नाव बनाते हैं ना, तो उसी का वर्णन या उसी के बारे में कवि ने बहुत ही अच्छे तरीके से इस कविता में जिक्र किया है को किस, कि किस तरह से बच्चे, ये जो बच्चे हैं ये कागज की नाव को बना करके तैरा रहे हैं। तो आइए इस कविता को पढ़ते हैं। देखिए, इस कविता में बालकों द्वारा बरसात के मौसम में चलाए जाने वाली कागज की नाव का सुंदर वर्णन किया है। अब देखिए, वो नाव जो कागज की बच्चों के द्वारा तैराई जा रही है वो किस तरह से चल रही है। देखिए, कह रहा है, इठलाती बल खाती देखो जलधार चली। जो पानी की धार, जैसे बारिश जब तेज होती है तो आप देखिए बारिश का पानी तेज धार के या तेज बहाव के साथ ज-, जिधर भी रास्ता पाता है, जिधर भी ढलान एरिया पाता है, ढला, ढालू रास्ता होती है, उसी को पकड़कर तेज बहाव के साथ वो बहता है। तो वही कह रहे हैं, इठलाती बल खाती। इठलाना का मतलब होता है जैसे गर्व के साथ, घमंड के साथ, नहीं होता है लोग ऐंठ के चल होता है ना, ऐंठना या इठलाना। तो उसी का को कह रहा है कि ये जो पानी की धार है ये तेज बहाव के साथ इठलाते हुए आगे बढ़ रही है। अब उसी तेज बहाव की धार में जो बच्चे हैं वो कागज की नाव को तैरा रहे हैं। देखिए, कागज की नाव चली, पानी के पांव चली, लहर लहर दौड़ रही, शहर चली गांव चली, छोड़ छोड़ नदियां को सागर के पार चली।
अब देखिए जो कागज़ की नाव जो बच्चे तैरा रहे हैं, वो, का, वो कागज़ की नाव किस पे तैरती है? पानी पर तैरती है ना? तो नाव के पास पैर होता है? नहीं। वो पानी के सहारे ही आगे बढ़ती है। तो उसी चीज़ को कह रहा है कि कागज़ की नाव चली, पानी के पाँव चली। मतलब पानी की, वो जो कागज़ की नाव है, वो पानी पर तैरते हुए पानी के सहारे वो आगे बढ़ रही है। और लहर लहर दौड़ रही शहर चली, गाँव चली। जैसे बच्चे इस चीज़ की कल्पना कर रहे हैं, क्योंकि वो जैसे नाव यात्रा कर रही है, आगे बढ़ रही है तो जिस तरह से जब हम सफ़र करते हैं या यात्रा करते हैं तो हमारी उस यात्रा में तमाम गाँव, शहर सब पढ़ते हैं ना तो बच्चे मन में वही कल्पना कर रहे हैं कि इस नाव के रास्ते में तमाम शहर और गाँव पड़ रहे हैं और वो जो नाव है, छोड़ छोड़ नदियाँ को सागर के पार चली। जैसे आप जानते हैं, जो बारिश का पानी होता है, वो छोटे छोटे नालों से होकर के नदियों में पहुँचता है और नदियों की सहायता से वो समुद्र में पहुँचता है। तो उसी तरह से वही वो रास्ता पकड़ करके ये जो नाव है, वो नदी से होकर के कहाँ पहुँच जा रही है? समुद्र में। अब कह रहा है, फूल भरी नैया है, बहती पुरवैया है, बच्चे सब बोल रहे हैया हैया है हैया है हैया है, भैया तट छोड़ छोड़ नैया मझधार चली। नाव नए देश चली, लेकर संदेश चली, थिरक थिरक नाच नाच परियों के देश चली, सबकी तो डूब गई मेरी उस पार चली। अब देखिए, फूल भरी नैया है, बहती पुरवैया है। करे पूर्वा हवा चल रही है, जैसे हवा चलती है ना कभी कभी जो पूरब से हवा चलती है तो उसे पूर्वा कहते हैं, पूर्वा, पुरवाई पश्चिम से चलती है तो पछुआ हवा कहते हैं, है ना? तो वही कह रहा है, पूर्वा हवा चल रही है और वो जो नाव है वो फूलों से लदी हुई है। बच्चे सब बोल रहे हैया हैया है। तो यहाँ पर बच्चे सब, जैसे आप प्रसन्नचित होते हैं, खुश होते हैं तो आपके मुँह से प्रसन्नता सूचक वो शब्द या वाक्य निकलते हैं ना? तो वही कह रहा है कि सब बच्चे खुशी से उछल रहे हैं, वो प्रसन्नता के मारे वो प्रसन्नता सूचक शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं। हैया है हैया है, ये प्रसन्नता सूचक शब्द है या वाक्य है। ठीक है, अब कह रहा है, भैया तट छोड़ छोड़ नैया मझधार चली। ये देखिए, ये जो हमारी नाव है, ये किनारे को छोड़ दी है और किनारों को छोड़ करके मझधार माने ये बिल्कुल पानी के बीच में पहुँच गई है, चली गई है। अब कह रहा है, नाव नए देश चली। ये जो हम लोगों की नाव है, इसने अपना रास्ता पकड़ लिया है और ये नए पथ की तरफ़, नए लक्ष्य की तरफ़ अग्रसर हो रही है, आगे बढ़ रही है। नाव नए देश चली, लेकर संदेश चली। और ये जो नाव है, ये अपने साथ हमारा संदेश भी लेकर के जा रही है। थिरक थिरक नाच नाच मतलब ये नाव जैसे जब हवा चलती है तो कागज़ की नाव डगमग डगमग करती है करती है ना? तो वही कह रहा है, थिरक थिरक नाच नाच मतलब ये नाव थिरकते हुए, नाचते हुए, अर्थात डगमग डगमग करती हुई आगे बढ़ रही है। और ये परियों के देश चली, चूँकि ये बच्चों की कल्पना है। आप जैसे देखिए, सोते हैं तो तमाम सपना देखते हैं, परियाँ आ रही हैं, आपको खिलौने दे रही हैं, इस तरह के तमाम सपने आपको दिख, दिखते हैं। तो बच्चे कल्पना कर रहे हैं कि ये नाव लास्ट में कहाँ जा रही है? परियों के देश तक ये पहुँच, परियों के देश की तरफ़ जा रही है। और सबकी तो डूब गई मेरी उस पार चली। और सबकी जो बच्चे हैं ये कल्पना कर रहे हैं, जैसे है ना, तो कह रहे हैं, होता है ना, आप लोग जब नाव चलाते हैं तो आप कहते हैं ना, वो देखिए देखिए हमारी सबसे आगे बढ़ रही है। तो वही है, कह रहा है सबकी तो डूब गई मेरी उस पार चली, कि सबकी नाव तो डूब गई पानी में, लेकिन हमारी नाव को सही दिशा मिल गई है और वो नाव आसानी से नदी के पार चली जाएगी। तो ये आपकी पोयम समाप्त हो गई। थैंक्स.